नमस्कार आप देख रहे हैं सावाँ चेड़ुजेट जनपत हातरस इस वक्ती की खबर हातरस के हसाइन कोटवाली शेतर के गाउं बस्तोई में सरसो के खेट में एक यूवक का सम्मिला था यूवक वहीं एक खेट की रखवाली करता था जिसका तीन जनवरी की सुबा खेट में सम्मिला था सूशना पर पहुंची पुलिस ने सब को कबजे में लेकर जाँच पर्टाज सुरू कर दी थी वहीं यूवक की सिनाक्त छोटे लाल पोतर खेम सिंग निवासी गाउं का नकुर्ट जिला अलीगर के रूप में हुई थी आज पुलिस अदिक्चक ने यूवक की हत्या का खुलासा करते हुए बताया है कि मिर्टक की पत्नी सुदा की हत्या रोपी अर्विन से अवैस संबन थे अर्विन उत्राखरंड रोडवेज में ड्राइवर था जो लॉकडाउन के कारण अभी अपने गाउं में ही रह रहा था मिर्तक को उसके अपने पत्नी से अवे संबंदों की जानकारी हो गी थी तब पत्नी द्वारा अपने प्रेमी अर्विन से अपने पत्नी को रास्ते से हटाने के लिए कहा गया तब योजना बना कर मिर्तक की पत्नी के प्रेमी आर्विंद ने अपने साती दल्वीर के साथ जहां मिर्तक खेत की रखवाली करता था वहां देर रात पहुचकर उसकी गमचे से गला घोट कर हत्या कर दी पुलीस अदिक चेक में बता है कि मेतक की पतनी सुदा उसके प्रेमी अर्विंद और हत्या में साथ देने वाले आरोपी दल्बीर को गरपतार कर जेल फेज दिया है समाचे एडिजाइट के लिए हातर से हभीब खान के रिपोर्ट सर आज आज आपके बारा शोखिदार की हत्या का खुलासा किया जया है क्या है सतूरमामला देखिए तीन जन्वरी को थान हसायन छेतर में खेत में एक व्यक्ति की डेट बॉडी मिली थी जिसका पोस्माटम कराये गये था पुरिस द्वारा और हत्या की वज़े गला डबाकर हत्या करना प्रकाश में आये था इसके सम्मन्द में जो मृतक है उनके परिजनों द्वारा अथाना हसायन पर शक्क के आधार पर एक नामज़र तहीर देगी थी जिसमें हत्या का मुकद्मा पुलिस द्वारा पंजिक्रित किया गया था इस घटना के अनावरण हेत्व इसमें सर्वलांस टीम फॉलेंसिक टीम आर्दी के साथ जो थाना द्यक्ष हसायन के इनके द्वारा काफी अथक परियास किये गये और इसी घटना के इनके द्वारा अनावरण किया गया है और इस हत्या की घटना में शामिल तीन अभ्यूक्तों को पुलिस द्वारा गिरफतार किया गया है ये तीन अभ्यूक्त जो है अरविंद दलवीर और श्रीमती सुधा जो की मृतक की पतनी है इन तीनों से विस्थित पूश्टाच की गई है इस सम्मंध में और जो इसमें हत्याभ्यूक्त है मुख अरविंद इसके द्वारा बताया गया कि जो मृतक है उसकी पतनी से कई साल है अरविंद कि इसको रास्ते से हटा दो ये मुझे काफी तंग करता है और फिर हम साथ रह लेंगे इसी चीज़ से प्रेरित होकर जो मुख अभ्यूक्त है अरविंद इसने अपने पुराने साथी को अपने साथ बुलाया दलवीर को और जो घटना की रात है यानि दो ता है उसकी हत्या लिक्र कर दी गई और इनके दोरा पूस्ताश में बताया गया कि पास से ही फा जुश्टयार करता कहा करता है अरविंद बुलाया पता है लावनाउन के बाद ये अपने गाउं वापिस आया था और जो इसका साथ ही है जिसने इसका साथ गिया ये पूर मेज के साथ कंड़क्टरी इसने की है इसी अरविंद के जो सम्मंद इसने बताए है कि मृतकी पत्नी के साथ काफी लंबे समय से चल रहे हैं देखी जिस मोटर साइकिल से गए थे घटना को कारिद करने वो मोटर साइकिल इनके पास से बरामद हुई है तथा इनके मॉबाइल फोन इनके पास से मिले इनके द्वारा घटना को इसकी पत्नी ये सहमती पेंजम जिया गया है जे बिल्कुर इनकी पत्नी इसमें 120 बीके मुल्जिम है जिनके द्वारा इस चीज के लिए प्रेड किया गया था और उसके पूरी नॉलिज में था ये इस इस तरह से घटना इन्होंने काजित की है और घटना काजित करने के बाद गी उसको जो हत्या धुख था उसने उसके पत्नी को बतायता है कि हमने उसे रस्ते से हटा दिया है